पढ़ेंगे प्रदानमंति मोधी के दोरे को लेकर के जैपूर सचुका है। बजेपी कारेकरताओं का जोश भे हाई है। बड़ा मौका है। प्रदानमंति मोधी के जैपूर आगमन पर हमारी खास रिपोड़ देखे हैं। पहली बार पहली बार ऐसा होगा जब पियम मोदी तीन दिन जैपुर बे रुकेंगे अब पियम मोदी ही आ रहे हैं तो तैयारियां भी जोरों पर हैं CM भजनलाल भी आक्टिव हो गए हैं सीयम भजनलाल ने बिजेपी कार्याले में एक बैठक की जिसमें प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी भी शाबल हुए बैठक में पिया मोधी की दौरे कोले कर त्यारियों पर चर्चा की गए दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी के ओजस्वी कार्यकरता विश्वक के सबसे लोगपरे नेता का स्वागत करने को बेताब हैं पिया मोधी के जैपुर आने से कार्करताओं में भारी उत्सा देखने को मिला भारती जन्ता पार्टी के कार्यकरता शहर को सवच और सुन्दर बनाने के लिए शहर को सजाने के लिए अपने महंगे मेमान हमारे लोगपरे नेता आदनी मोधी जी के आगमन को लेकर अपनी तयारियां कर रहे हैं और ये निश्चित रूप से हम सब लोगों का सोभाग्ये के आदनी प्रधान मंत्री जी भारती जन्ता पार्टी कारले में अपना समय गतित करें वही 6 और 7 जन्वरी को DGIG कॉन्फरेंस में शामिल होंगे इस कॉन्फरेंस में ग्रे मंत्री आमेशा, एनस्ते अजी डोवाल और सभी राजियों के DGIG शामिल होंगे जो देश की सुरक्षा व्यवस्था को लेकर मन्थन करें पिया मोदी के दौरे की त्यारी को खुद सीयम भजनलाल शर्मा भी देख रहे है इसी के चलते कारक्रम की त्यारी की गई है पिया मोदी जब जैपूर पहुचेंगे तो उनके स्वागत में सभी विजेपी की पड़ेनेता मौजूद रहेंगे साथी सुरक्षा विवस्ता का भी पुगता इंतर्जाम किया गया है चपे चपे पर निगरानी रखी जा रही है पिया मोदी के साथ आमिश्या और अजी डुबाल भी डीजी आजी कॉंफरेंस में मौजूद रहेंगे अब सभी को इंतर्जार पिया मोदी के जैपूर में आने का है ब्यूरर पोर्ट न्यूज एटीन जैपूर राजस्था देखना यही है कि प्रदानमंत्री आखिर मिशन दोजार चोबिस को फट्रा करने के लिए विधाय को और पदादी कारियों को क्या संदेश देते हैं कैमरा पर्षन शेर सिंग के साथ बागुलाल धायल न्यूज एटीन जैपूर और इसी बीच सीधे हम आपको बता दें इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आजदाने जैपूर से डीजेपी यू आर साहू सीमो पहुंचे हैं मुख्यमंत्री बजलाल शर्मा से मलाखाद करेंगे साहू प्रदानमंत्री मोदी के दोरे की तयारियों की जानकारी देंगे सब्सक्राइब आगे बढ़ेंगे और इसी वीच विकानर्स